राधे राधे सबी को पापा कुंसा एकादसी वरत 13 अक्टूबर या 14 अक्टूबर को रखा जाएगा इसे लेकर के बहुती कनफ्यूजन है तो इस वीडियो को देख करके आपका कनफ्यूजन दूर हो जाएगा लेकिन वीडियो को देखने से पहले यदि आपने हम्मेरे चै पापा कुंसा एकादसी का वरत रखा जाता है एकादसी का वरत भगवान विश्नु को समर्पित है एकादसी के दिन विधी पूर्वक पूजा करने और वरत रखने से प्रभू नारायन की विशेश्क्रपा प्राप्त होती है धार्मिक मानेताओं के अनुसार पापा कुंस एका दसी का व्रत करने से हर तरह की पाप मिड़ जाते हैं और धन धान ने सुक समद्धी की प्राप्ति होती है तो आएए जानते हैं कि अक्टूबर में पापा कुंसा का व्रत कब रखा जाएगा और पूजा का सुब समय क्या रहेगा हिंदु पंचां के अनुसारा स्विन माहा के सुकल पक्ष की एका दसी तिथी का आरं 13 अक्टूबर को सुबह 9 बजकर 8 मिनट से होगा और एका दसी तिथी का समापन 14 अक्टूबर को सुबह 6 बजकर 41 मिनट पर होगा तो पापा कुन सा एकादसी का व्रत 13 अक्टूबर रविवार को रखा जाएगा पापा कुन सा एकादसी व्रत के पारण का समय 14 अक्टूबर को ही किया जाएगा बता दें कि एकादसी का पारण दादवसी तिथी में किया जाता है एकदसी का पारण 14 अक्टूबर को दोपेर 1 बजकर 16 मिनट से दोपेर 3 बजकर 54 मिनट तक के बीच में किया जाएगा एकदसी के व्रत को समाप्त करने को पारण कहते हैं एकदसी व्रत के अगले दिन सूर्योद के बाद में पारण किया जाता है एकदसी व्रत का पारण हरिवासर के दोरान कभी भी नहीं करना चाहिए जो उस्रत दालू व्रत कर रहे हैं उन्हें व्रत तोड़ने से पहले हरिवासर सामापतोने की प्रतिक्षा करनी चाहिए पारण तिथी के दिन हरिवासर सुबह 11 बचकर 56 मिट पर होगा पापा कुंसा एकदसी के दिन या अन्य एकदसी के दिन आप इन मंत्रों का जाप जरूर करे हैं तो सबसे पहला मंत्र है ओम नारायना विद्यहे बासु देवाय धीमेही तन्नो विष्णु प्रचोदयाद दूसरा है ओम नमो नारायनाय नमे तीसरा है ओम विश्णवे नवे और चोथा है ओम नमो भगवते बासू देवाय नमो तो इन मंत्रों का जाब करेंगे तो विश्णवुगान की क्रपा आप पर बनी रहेगी आपका परिवार सुक संपत्ति से युक्त और प्रशननाता से भर जाएगा धन्यवाद